हेलो दोस्तों, SCIENCE AND TECHNOLOGY की क्विज नंबर थ्री में आप सबका स्वागत है। बहुत सारे हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स ने मुझे मैसेज किया कि सर बहुत सारे टेक्निकल वर्ड्स होते हैं जो इंग्लिश में होते हैं और हमें समझ में नहीं आते। तो पहली बात तो मैं बताना चाहूँगा कि जो भी इंग्लिश के टर्म्स होते हैं और जिनका हिंदी में ट्रांसलेशन हो सकता है, मेरी पूरी कोशिश रहती है कि उसे हिंदी में ट्रांसलेट किया जाए। लेकिन SCIENCE AND TECHNOLOGY कुछ ऐसा ही सब्जेक्ट है जिसमें बहुत ही टेक्निकल टर्म्स हैं जो कि इंग्लिश में ही है, उन्हें हिंदी में ट्रांसलेट करना बहुत मुश्किल है और अगर ट्रांसलेट कर भी दिया जाए तो वो आपकी समझ से बाहर होगा। फिर भी आप हमारे लिए इम्पोर्टेंट हैं, इसलिए मैंने बहुत सारे टर्म्स इस वीडियो में हिंदी में ट्रांसलेट करने की कोशिश की है और उसे बगल में लिख देने की कोशिश की है, जिससे ये क्विज़ इंग्लिश मीडियम के साथ साथ हिंदी मीडियम के लिए भी आसान हो जाए और उपयोगी हो सके। तो चलिए इस क्विज़ को शुरू करते हैं। इसका जो पहला क्वेश्चन है बहुत ही आसान है। Swarna sub one is a variety of, यानी स्वर्णा सब वन जो है वो किसकी वैरायटी है? पैडी यानी धान क्रॉप की, वीट यानी गेहूँ फसल की, मिलेट यानी कि जौ की, या नन ऑफ द अबव। जल्दी से आंसर करें। तो इसका आंसर है पैडी यानी कि धान क्रॉप। चलिए इसको जरा समझ लेते हैं। आसाम में हर साल आपको पता ही है कि बाढ़ आती है और बाढ़ आने की वजह से यहाँ की जो धान की उपज है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है और डूब जाती है। तो यहाँ पर ज़रूरत थी कि कुछ ऐसी वैरायटीज़ धान की ऐसी उपज पैदा की जाए जो कि फ्लड को टॉलरेट कर सके, यानी बाढ़ को झेल सके और उपज दे सके। तो बाढ़ को झेल सकने वाली, अधिक पानी में भी उपजाऊ कुछ वैरायटीज़ को डेवलप किया गया। रंजीत सब वन वैरायटी, जैसे स्वर्णा सब वन वैरायटी और बहादुर सब वन वैरायटी, ये कुछ वैरायटी हैं धान की जो कि यहाँ पर, यहाँ पर बोई जाने लगी, जिसको डेवलप किया Indian Council of Agriculture Research ने और साथ ही साथ इसको डेवलप किया Manila based International Rice Research Institute ने इसको डेवलप किया। इसे 2009 में डेवलप किया गया था इन वैरायटीज़ को, और उसके बाद धीरे-धीरे जो ट्रेडिशनल वैरायटीज़ हैं उनका ये स्थान ये सारी वैरायटीज़ लेने लगी। लेकिन अभी इनकी जो, अ, कह सकते हैं बुआई उस तरीके से नहीं हो रही है जिस तरह से होनी चाहिए, स्लो है, लेकिन फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होंगी फ्यूचर में। इसमें क्वेश्चन ये है, दूसरा क्वेश्चन ये है कि consider the following statement regarding satellite Ravan. Satellite मतलब उपग्रह, उपग्रह रावणा वन के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है। It is Sri Lanka's first satellite design and developed by local engineers, यानी श्रीलंका का ये पहला सैटेलाइट है जो कि वहाँ के लोकल इंजीनियर्स ने डेवलप किया है।
It has been successfully launched into orbit from the International Space Station, यानी अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन से इसे लॉन्च किया गया इसकी कक्षा में। तो क्या इसका पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, दोनों सही हैं या दोनों गलत हैं? जल्दी से आंसर करें। तो इसका आंसर है बोथ वन एंड टू, यानी कि ये दोनों स्टेटमेंट इसके सही हैं। श्रीलंका का फर्स्ट सैटेलाइट रावण वन है, जिसको यहाँ के दो लोकल इंजीनियर्स ने, यानी कि श्रीलंका के इंजीनियर्स ने डेवलप किया है और इसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से लॉन्च किया गया। और जब इसे लॉन्च किया गया तो ये बर्ड्स थ्री सैटेलाइट जापान और नेपाल के नेपाली सैट, यानी नेपाल का पहला सैटेलाइट नेपाली सैट के साथ इसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से लॉन्च किया गया। ये जो सैटेलाइट डिप्लॉय किया गया, यानी कि इसे लॉन्च किया गया जक्सा यानी Japanese aerospace and exploration agency द्वारा इसे लॉन्च किया गया। तीसरा क्वेश्चन है, with reference to sheath blight disease consider the following statement, यानी शीथ ब्लाइट डिसीज है, एक रोग है, इससे के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है। It is a disease cause by bacteria, ये बैक्टीरिया द्वारा जनित रोग है। दूसरा है कि ये इट अफेक्ट्स राइस क्रॉप, ये धान की फसल को अफेक्ट करता है। इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है? पहला स्टेटमेंट, दूसरा स्टेटमेंट, दोनों स्टेटमेंट या दोनों स्टेटमेंट गलत हैं। तो इसका आंसर ओनली टू सही है, यानी कि दूसरा स्टेटमेंट इसका सही है, it affects rice crop. Sheath blight जो डिसीज है वो सॉयल बॉर्न डिसीज है, यानी भूमि जनित रोग है, यानी भूमि से ये उत्पन्न होता है और इसे कॉज करता है फंगस, एक फफूंद, और उस फफूंद का नाम है Rhizoctonia solani A G one one A. याद रखिएगा, Rhizoctonia solani A G one one A फफूंद से ये रोग होता है। तो ये चर्चा में काफी रहा, और क्यों रहा? क्योंकि Delhi based National Institute of Plant Genome Research ने इसकी जीनोमिक डाइवर्सिटी यानी इसके जीनों का पता लगाया है। शीट ब्लाइट डिसीज जो है वो राइस कल्टीवेशन के लिए बहुत बड़ा इशू है, बहुत ज़्यादा, सिक्सटी परसेंट अगर कहीं पर भी शीट ब्लाइट डिजीज हो जाए तो लगभग साठ प्रतिशत खेती को, अ, गे-, अ, चावल की खेती को खराब कर देता है। तो जल्दी से देखिए, ये चौथा क्वेश्चन है, With reference to perfluoroalkyl and polyfluoroalkyl PFAs, consider the following statement. यानी ये कुछ केमिकल हैं जिनके नाम दिए हुए हैं, इन केमिकल के रिगार्डिंग कुछ बातें यहाँ पर दी गई हैं, स्टेटमेंट दिया गया उसे समझिए। PFA are used in cookwares, यानी खाना बनाने वाले जो बर्तन होते हैं उनमें पीएफए यूज किया जाता है। The use of PFAs are regulated in India, यानी भारत में पीएफए रेगुलेट कर दिया गया है, विनियम, विनियमित कर दिया गया है, यानी इस पर रोक लगा दी गई है। Consumption of PFAs can be fatal for human being, यानी अगर पीएफए को आपके शरीर में पहुंच जाए तो ये आपके शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा हानिकारक, घातक हो सकता है। तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है? पहला, दूसरा, दूसरा, तीसरा, पहला, तीसरा या चारों? तो इसका आंसर वन एंड थ्री सही है, यानी पीएफए जो है वो कुकवेयर्स में यूज किया जाता है, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और इसका जो, इसका जो, अ, कंजम्पशन है वो घातक हो सकता है, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन भारत में इसका विनियमन यानी कि इसको रोका नहीं गया है, इस पर प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। पीएफए जो है वो एक आर्टिफिशियल केमिकल है, यानी एक कृत्रिम रसायन है जो कि बहुत सारी चीज़ों में हमारे घर में या आसपास यूज़ किया जाता है। ये कुकवेयर्स को बनाने में यूज़ किया जाता है, साथ ही साथ फैब्रिक इंडस्ट्री में इसका यूज़ किया जाता है, कपड़ा उद्योग में इसका उपयोग किया जाता है, पेंट में इसका यूज़ किया जाता है और फूड पैकेजिंग यानी कि खाने को पैकेज, पैकेज करने में भी इसका यूज़ किया जाता है। अब बात यह आती है कि अगर ये हमारे शरीर में, अब भाई खाने के बर्तन में अगर ये मिला हुआ है तो हमारे खाने के बर्तन से होते हुए हमारे शरीर में भी जाएगा, हम उसी बर्तन में खाना खाएंगे या ब-, खाना बनेगा तो हमारे शरीर में जाएगा। और अगर ये हमारे शरीर में पहुंच गया तो ये हमारे ब्लड में मिलकर किडनी और लिवर को डैमेज करता है। और अगर लगातार इसका डिपोजिशन हमारे शरीर में होता रहा तो ये हमारे ऑर्गन्स को डिसफंक्शन कर देता है, किडनी और लिवर को खराब कर देता है और बाद में ये कैंसर भी कॉज कर सकता है। इंडिया के कंसर्न की बात की जाए तो पूरी दुनिया में कई कंट्रीज हैं जिन्होंने इस पर बैन लगाया है, लेकिन भारत ने अभी इस पर कोई बैन नहीं लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन है, the two countries that has been declared measles free by W H O, यानी खसरा मुक्त कंट्री हो गए हैं डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। कौन-कौन से कंट्री हैं? India and Sri Lanka, Sri Lanka and Maldives, Maldives and Bangladesh, Bhutan और इंडिया। जल्दी आंसर करें।
तो इसका सही आंसर है श्रीलंका और मालदीव को डब्ल्यू एच ओ ने मीजल्स फ्री घोषित कर दिया है। इसे जरा समझ लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार मीजल्स और रूबेला यानी जर्मन खसरा और खसरा दोनों जो हैं वो पूरी तरीके से समाप्त हो गए हैं श्रीलंका से और मालदीव से। इसके अलावा भूटान, नॉर्थ कोरिया और ईस्ट तिमोर प्रांत जो है वो भी मीजल्स फ्री घोषित कर दिया गया है। Next question, with reference to fall army worm. अब देखिए इन सब चीजों की हिंदी ट्रांसलेशन पॉसिबल नहीं है, ये क्या है इसे आपको याद रखना होगा। Fall army worm, consider the following statement, यानी फॉल आर्मी वर्म से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट दिया गया है उसके बारे में आप समझिए। The geographical spread of fall army worms is restricted to Asia, यानी फॉल आर्मी वर्म जो है वो, अ, सिर्फ एशिया रीजन में ही फैला हुआ है। Fall army worms only feed on maize crops, यानी फॉल आर्मी वर्म जो है वो सिर्फ मक्के की क्रॉप को खराब करता है, यानी उसे खाकर बढ़ता है। कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है? पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, दोनों सही हैं या दोनों नहीं सही हैं? तो इसका जो आंसर है वो डी सही है। ना पहला स्टेटमेंट इसका सही है ना दूसरा स्टेटमेंट इसका सही है, दोनों गलत हैं। तो इसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेनेशन समझ लेते हैं। फॉल आर्मी वर्म एक प्रकार का कीड़ा है, यानी एक मॉथ है, एक पंखियों जैसा मॉथ है जो अक्सर आप लोगों को, अ, बरसात में दिख जाती हैं पंखियां, उस तरीके का एक कीड़ा है। और ये जो कीड़ा है ये सब ट्रॉपिकल रीजन, ट्रॉपिकल रीजन यानी उष्णकटिबंधीय प्रदेश अमेरिका के से, अ, मतलब वहाँ से ये आया हुआ है। और ये सबसे पहले डिटेक्ट किया गया था अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में 2016 में, और फिर ये पूरी तरीके से चाइना, थाईलैंड, मलेशिया और श्रीलंका में फैल गया। पिछले साल ये इंडिया में पहली बार डिटेक्ट किया गया और ऑलमोस्ट 50% ऑफ कंट्री को इसने, अ, घेर लिया, यानी कि हर जगह पे ये पहुंच गया। मिजोरम, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, वेस्ट बंगाल, इन सब जगहों पर फॉल आर्मी वर्म देखे गए। और ये जो, अ, कीड़ा है ये मल्टीपल क्रॉप्स को, सिर्फ एक क्रॉप को, जैसे उसमें ऑप्शन में दिया हो गया था कि सिर्फ एक क्रॉप को नुकसान पहुंचाता है, ऐसा नहीं है, लगभग ये 80 प्रकार की क्रॉप को नुकसान पहुंचा सकता है, चाहे मेज हो चाहे शुगर केन हो। सातवां क्वेश्चन है, the first ever military communication satellite अनासिस 2 हैज बीन लॉन्च्ड, यानी पहला संचार उपग्रह, पहला सैन्य संचार उपग्रह अनासिस 2 किसने लॉन्च किया? नॉर्थ कोरिया ने, साउथ कोरिया ने, ईरान ने किया, तुर्कमेनिस्तान ने किया। जल्दी आंसर करें। तो इसका आंसर है साउथ कोरिया ने। साउथ कोरिया ने first ever military communication satellite Anasis 2 को लॉन्च किया है। तो साउथ कोरिया ने इसे जो लॉन्च किया वो इसलिए लॉन्च किया क्योंकि इसकी मदद से वो न्यूक्लियर आर्म नॉर्थ कोरिया पर नजर रख सके, यानी नॉर्थ कोरिया जो कि न्यूक्लियर आर्म्ड है, जिसके पास न्यूक्लियर वेपन है, उस पर नजर रख सके, उसके लिए स्पेशली साउथ कोरिया ने इसे लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आठवां question, with reference to anthrax consider the following statement. Anthrax से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट दिया है, उस पर आप गौर करें। It is caused by fungus, यानी कि ये कवक जनित रोग है। There are no vaccine for anthrax, anthrax की कोई वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। The disease is found in both humans as well as animal, यानी कि ये ह्यूमंस को भी अफेक्ट कर सकती है और साथ ही साथ जानवरों को भी अफेक्ट कर सकती है। Consumption of meat can lead to anthrax, यानी कि अगर आप, आ, मीट खाते हैं, नॉन वेजिटेरियन फूड खाते हैं, तो ये एंथ्रेक्स को फैलाने में मदद करती है। तो कौन से स्टेटमेंट इसमें सही है? पहला, दूसरा, तीसरा सिर्फ, या 1, 3, 4, या तीनों 3 और 4? तो इसका आंसर है डी, यानी तीसरा और चौथा स्टेटमेंट इसका सिर्फ सही है। तो इसके बारे में समझ लेते हैं। एंथ्रेक्स जो है वो डेडली डिसीज है जो gram positive rod shaped bacteria से होती है। ये फंगस से नहीं होती बल्कि बैक्टीरिया से होती है। ये ह्यूमंस को, पिग्स को और डॉग को कम असर करती है, लेकिन इन्फेक्ट इससे हो सकते हैं। और ये हॉर्सेस को, शीप को, कैटल को, यानी कि घोड़ों को, साथ ही साथ बकरी, गाय, भैंस, इनको बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है। ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि defence research and development laboratory DRDL Mysore और जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जेएनयू ने एक वैक्सीन इसके लिए डेवलप की है अभी हाल में। पहले से भी इसकी वैक्सीन अवेलेबल थी, लेकिन ये सबसे इफेक्टिव वैक्सीन है क्योंकि ये टॉक्सिन पर यानी इसके जहर पर भी असर करती है और साथ ही साथ इसके स्पोर्स पर भी असर करती है। चलिए नौवें क्वेश्चन की तरफ आते हैं। Consider the following statement regarding the global fund to fight AIDS, tuberculosis and malaria. यानी एड्स, ट्यूबरक्लोसिस और मलेरिया से लड़ने के लिए एक ग्लोबल फंड बनाया गया था।
वो क्या है उसके बारे में स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है it is a financing instrument, यानी कि इसे फाइनेंस कर सकता है, ये वित्त, वित्त प्रोवाइड करता है, वित्त, अ, उपलब्ध कराता है, पैसे उपलब्ध कराता है। इंप्लीमेंटिंग एजेंसी ये नहीं है, यानी कि ये इन रोगों को दूर करने के लिए पैसे तो दे देगा लेकिन कैसे रोग दूर होगा ये इस पर काम नहीं करेगा। It is headquartered at Geneva Switzerland, इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड, जिनेवा स्विट्जरलैंड में मौजूद है। तो कौन से इसके स्टेटमेंट सही हैं? पहला स्टेटमेंट, दूसरा स्टेटमेंट, दोनों या कोई नहीं? जल्दी आंसर। तो इसके दोनों स्टेटमेंट सही हैं। तो जरा इसके बारे में समझ लेते हैं कि इस फंड को 2002 में बनाया गया था और ये जो है वो एक फाइनेंसिंग फंड है, यानी कि सिर्फ फाइनेंस कर सकता है, ठीक है, किसी तरीके से इंप्लीमेंटेशन नहीं करेगा। जो लो इनकम कंट्रीज हैं या मिडिल इनकम कंट्रीज हैं उनके लिए काम करता है। वहां पर एच आई वी, एड्स, ट्यूबरक्लोसिस और मलेरिया की रोकथाम के लिए वित्त पोषण करता है, यानी कि पैसे प्रोवाइड करता है। और इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। दसवां question, Arad and Carmel recently seen in news. Recently news में अराद और कार्मल काफी चर्चा में रहे, तो ये क्या हैं? Submarines deployed by China in, in Indian Ocean, यानी हिंद महासागर में एक सबमरीन, एक पनडुब्बी है जो चाइना ने भेजी है। US warship deployed in South China Sea, South China Sea में यूएस का वॉरशिप है। और Indian submarine and aircraft carrier respectively, यानी एक अराद जो है वो इंडियन सबमरीन है, पनडुब्बी है, और कार्मल जो है वो एक एयरक्राफ्ट कैरियर है, यानी विमान वाहक पोत है। और चौथा है इजरायली असॉल्ट राइफल। जल्दी आंसर करें। तो इसका आंसर होगा इजरायली असॉल्ट राइफल। ये चर्चा में क्यों रहा? ये चर्चा में इस वजह से रहा अराद और कार्मल क्योंकि ये मैन्युफैक्चर होगा, ये बनाया जाएगा इंडिया में और इसको मेक इन इंडिया की इनिशिएटिव के तहत बनाया जाएगा अराद और कार्मेल जो राइफल्स हैं। और इसका जो प्लांट है वो मध्य प्रदेश में 2017 में लगाया गया है। तो होप कि आप लोगों ने इसमें काफ़ी अच्छा किया होगा। तो फिर से वही बात कि पाँच के अराउंड अगर आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं या पाँच से कम सही हो, सही हो रहे हैं तो इसका मतलब अभी आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। करंट अफेयर से आप अपडेट नहीं हैं। अगर पाँच से ऊपर छः सात क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो ठीक है पढ़ाई आपकी, लेकिन आठ नौ दस क्वेश्चन अगर आपके सही हुए हैं तो आप काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। तो होप कि ये सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। अगर आपको लगता है कि इसमें और भी कुछ चेंजेस किए जाने चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो सके। Thank you so much, may God bless you.